जैपुर के जवार सरकिल थाना इलाके में 18 अगस 2018 को एक युवक पर हुई फाइरिंग के मामले में इस्ट जिला पुलिस को बड़ी सफलता मिली है जवार सरकिल थाना पुलिस ने मामले में फरार चल रहे लालकोठी निवासी इस्ट्री सीटर गनेश जाट को गिरफतार किया है साथी पुलिस ने गनेश को पनाह देने वाले दो साथियों को भी दबोचा है आरोपी गनेश ने अशोग गुपता नाम के युवक पर फाइरिंग की थी जिसमें पुलिस ने दो आरोपियों को तो गिरफतार कर लिया था लेकिन गनेश जाट फरार चल रहा था पुलिस के मुताबिक गनेश जाट ने अशोग गुपता पर रुपियों के लेंदेन को लेकर फाइरिंग की थी खास बात ये है कि पुलिस की ओर से गनेश जाट पर 11,000 रुपे की इनाम भी गोशित की गई थी फिल्हाल पुलिस आरोपि से पूर्स्टाच में जुटी हुए देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सबस्क्राइब करें A1 TV News साथी बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पासकें ताजा खबरों की नोटिफिकेशन